दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश America की कमर कोरोना वायरस ने तोड़ दी है। America में मौत का तांडव मचा हुआ है। कोरोना से पिछले 24 घंटे में 4000 से ज्यादा लोग दम तोड़ चुके हैं। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक America ने अब तक सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कोरोना के कारण यहां मरने वालों की संख्या बढ़कर 32,917 पर पहुंच गई है। जॉन्स हॉपकिंस विश्वविद्यालय से प्राप्त आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में संक्रमण के कारण चार हजार चार सौ इक्यानवे लोगों की मौत हुई है, जो वैश्विक महामारी के कारण एक दिन में मौत का सर्वाधिक आंकड़ा है। दोनों आंकड़ों में फर्क की वजह संदेह वाले मामलों को शामिल न करना है। सीएनएन ने जो आंकड़े जारी किए हैं वो अस्पतालों में हुई मौत के हैं। उधर न्यूज़ एजेंसी एएफपी ने मौत के आंकड़ों में उन्हें भी शामिल किया, जिनमें मौत की वजह कोविड नाइन्टीन के होने पर संदेह जताया जा रहा था। दरअसल पहले मौत के आंकड़ों में संदेह वाले मामलों को शामिल नहीं किया गया था। न्यूयॉर्क सिटी की घोषणा के बाद ऐसे मामलों को शामिल किया जाएगा जिनमें व्यक्ति की मौत की संभावित वजह ये कोरोना वायरस ही है। America में संक्रमण के अब तक 6,67,800 से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। कोरोना से लगातार हो रही मौत के बीच डोनाल्ड ट्रंप ने लॉकडाउन हटाने का तरीका बताया है। ट्रंप ने ओपनिंग अप America अगेन नाम का एक प्लान भी प्रस्तावित किया है, जिनमें 3 चरणों में स्कूल, दफ्तर और फैक्ट्रियां फिर से खोली जाएंगी। राष्ट्रपति ट्रंप ने ये प्लान एक सुझाव के तौर पर सभी राज्यों के गवर्नर को भी भेजा है। इस पर उनकी राय मांगी है। हालांकि कई राज्यों के गवर्नर इससे इत्तेफाक नहीं रखते।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.